तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वर्ग और वर्गमूल। जी हाँ, आपको सबको पता होना चाहिए कि वर्ग किसी भी संख्या का वर्ग कैसे निकालेंगे और वर्गमूल भी कैसे निकालेंगे। हम आज की इस वीडियो में यही बात करने वाले हैं। तो वर्ग का सिंपल सा मतलब होता है, अगर हम बात करेंगे ग्यारह का वर्ग कुछ इस प्रकार लिखते हैं तो ग्यारह का वर्ग सब आसानी से बता दीजिएगा कितना होता है, एक सौ इक्कीस होता है। ठीक है, हम बोलेंगे आपको कि बताइए चौदह का वर्ग, तो बोलेंगे कितना होता है, एक सौ छियानवे होता है। ठीक है, लेकिन क्या आपको सभी संख्या का वर्ग याद है? नहीं। तो आज मैं आप लोगों को टोटल तीन टाइप्स का वर्ग निकालने बताऊंगा। ठीक है, तीन टाइप्स से, तो वीडियो में बने रहेंगे। मान लीजिए मैंने एक संख्या लिया thirty five, type one. Type one कहता है कि किसी भी संख्या का लास्ट में फाइव हो, क्या हो, फाइव हो, इसका सिंपल सा वर्ग अगर निकालना होगा तो क्या करेंगे। सबसे पहला स्टेप टाइप वन में, ठीक है, टाइप ये वन हो गया आपका। ठीक है, अगर लास्ट में पाँच होगा तो सिंपली आप पाँच का करेंगे क्या स्क्वायर, तो पाँच के स्क्वायर कितना होता है आपका, पच्चीस, लिख देंगे दाहिने तरफ क्या पच्चीस। ठीक है, अब जो भी संख्या बचा है, तीन बचा हुआ है, तो इसमें एक जोड़ देंगे, थ्री प्लस वन कितने होते हैं आपका, फोर। अब फोर में पुनः थ्री से ही मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन चौक कितना होगा आपका, बारह। यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। समझ में नहीं आया, एक और देखते हैं हम लोग। मान लीजिए मैंने लिया कितना आपका सिक्सटी फाइव, तो सिक्सटी फाइव का स्क्वायर करना होगा। ठीक है, तो पाँच का स्क्वायर कितना होता है आपका, ट्वेंटी फाइव। छः में एक जोड़ देंगे, छः में एक जोड़ेंगे कितना होगा, सात, और सात को पुनः छः से गुना कर देंगे, सात छक्के होता है कितना आपका, बयालीस। यही हमारा क्या हो जाएगा, वर्ग हो जाएगा। ठीक है, ये था हम लोग का जिस संख्या के अंत में क्या होगा, लास्ट में पाँच होगा, अंत में पाँच होगा तो कुछ इस प्रकार सॉल्व करेंगे। ठीक है, लेकिन अगर लास्ट में पाँच ना होगा कोई और संख्या होगा तो कैसे बनाएंगे वो भी देख लेते हैं हम लोग। ठीक है, ये मैं वर्ग बता रहा हूँ। ठीक है, मान लीजिए मैंने लिया क्या थर्टी सिक्स, ठीक है, थर्टी सिक्स, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो ऐसे प्रश्नों को दो तरह सॉल्व करते हैं। इसमें भी मैं टाइप वन की बात करेंगे। ठीक है, दो तरह सॉल्व करने में बताऊंगा कैसे। सबसे पहले छः का वर्ग सबको याद है कितना होता है आपका, छत्तीस, तो छत्तीस लिख लेंगे सिंपली आप। ठीक है, अब तीन का वर्ग कितना होता है आपका, नाइन, तो नाइन भी लिख लेंगे, लेकिन सिंगल ना लिख करके एक जीरो लगाएंगे, डबल डबल अंक करना है आप लोगों को। ठीक है, यहाँ पे ऑलरेडी डबल था तो मैंने जीरो नहीं लगाया। ठीक है, अब क्या करेंगे, इन दोनों का करेंगे आपस में गुना, तीन छक्के अठारह, अठारह गुना दो कितना होता है, अठारह दूनी होता है छत्तीस, एक अंक छोड़ करके आप छत्तीस को इसमें जोड़ देंगे। ठीक है, कितना हो जाएगा, छः का छः, छः और प्लस तीन कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा आपका, नौ तीन कितना हो जाएगा आपका, बारह, तो बारह सौ छियानवे आपका छत्तीस का वर्ग निकल कर आएगा। ये था type number one. Type number two की बात करेंगे, छत्तीस का ही वर्ग मैं देख लेता हूँ, ठीक है। करना कुछ नहीं है, सिंपल है। सबसे पहले छः का वर्ग करें, कितना होता है छः का वर्ग छत्तीस, तो छत्तीस का आप केवल छः ही लिखेंगे, ठीक है। फिर आपका कैरी क्या बचेगा आपका, तीन बचेगा, याद है ना, तीन। अब करना क्या है आपका, इन दोनों का आपस में गुना करना है, छः तीन कितना होगा आपका अट्ठारह, अट्ठारह में गुना करना है फिर दो से अठारह दूनी कितना होगा छत्तीस। अब यहाँ पे कैरी क्या था आपका, तीन था, था ना, तो छत्तीस और तीन कितना होता है उनचालीस, तो उनचालीस का आप नौ लिखेंगे, ठीक है। फिर आपका कैरी कितना बचेगा हमारा, तीन बच जाएगा हाथ में, ठीक है। अब क्या करेंगे, तीन का करेंगे Square, सिंपल तीन का छः तो मैंने कर लिया, दोनों गुना भी कर लिया, तो तीन का करेंगे Square, तीन तीन नौ, और नौ में तीन को जोड़ देंगे तो हो जाएगा आपका कितना, बारह सौ छियानवे, ठीक है। कोई दिक्कत, एक और प्रश्न देख लेते हैं हम लोग, ठीक है। मान लीजिए मैंने लिया कितना आपका फिफ्टी सेवन, ठीक है, फिफ्टी सेवन का Square करना आपको, ठीक है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले सात का Square उनचास, उनचास का नौ लिखेंगे, हमारा आंसर कितना बचेगा हाथ में, चार बचेगा, ठीक है। फिर इन दोनों को करेंगे आपस में गुना, सात पच्चे होता है पैंतीस, पैंतीस गुने में दो करेंगे हो जाएगा सत्तर, सत्तर में चार को जोड़ देंगे, सत्तर चार कितना होता है आपका चौहत्तर का चार, हासिल कितने बचेगा आपका, फिर सात बच जाएगा हमारा, ठीक है। फिर पाँच का करेंगे Square, पाँच के Square होता है पच्चीस, पच्चीस में सात को जोड़ देंगे, पच्चीस और सात कितना होता है आपका, बत्तीस होता है आपका, ठीक है। तो संतावन का वर्ग क्या हो जाएगा आपका, बत्तीस सौ उनचास। ये इस जो हो गया हम लोग का वर्ग निकलने का ट्रिक हो गया। अब चलते हम लोग वर्गमूल की तरफ, ठीक है। वर्गमूल, वर्गमूल, ठीक है। मान लीजिए मैंने आपसे बोला कि रूट अंडर, ठीक है, उनचास का वर्गमूल बताइए, तो आप सिंपली बता देंगे क्या होगा, सेवन होगा, क्योंकि आपको याद है। लेकिन वही अगर बात करेंगे हम रूट अंडर फोर्टी फाइव का वर्गमूल क्या होगा, इसका तो आपको याद नहीं है, देखिएगा। तो इसमें करना क्या है कि रूट के अंदर क्या है, फोर्टी फाइव है, ठीक है। तो फोर्टी फाइव के आसपास आगे या पीछे दो ऐसे वर्ग देखने हैं, वर्गमूल देखने हैं जिसका पूर्ण रूप से वर्गमूल निकलता हो। जैसे में कि फोर्टी फाइव के ठीक पहले क्या होता है, ठीक बाद फोर्टी नाइन होता है आपका, जो कि पूर्ण रूप से वर्गमूल इसका निकलता है सेवन, ठीक है। इसके ठीक पहले क्या होता है आपका, अगर ठीक पहले की बात करेंगे तो छत्तीस होता है, जिसका वर्गमूल कितना होता है आपका, छः होता है, होता है ना।
अब देखना क्या है कि जो 45 है किसके सबसे नज़दीक है, 36 का नज़दीक है या कि 49 का नज़दीक है। तो आप बोलेंगे यहाँ पे 49 और 45 में चार का गैप है, और यहाँ की बात करेंगे हम लोग, यहाँ पे नौ का गैप है, तो नज़दीक किसका है, 49 का, ठीक है। तो 49 का वर्गमूल आपको पता है कितना होता है आपका, सेवन। तो सिंपली आप करेंगे यहाँ पे सेवन, ठीक है, क्या लिखेंगे, सेवन। अगर आपसे अब क्या है, 49 जो है 45 से बड़ा है, यानी कि उल्टा समझेंगे तो 45 जो है हमारा 49 से क्या है, छोटा है। अगर ये छोटा है हमारा तो करेंगे माइनस, छोटा रहेगा तो करेंगे माइनस। अगर मान लीजिए यहाँ पे बड़ा रहता, यहाँ पचास रहता, तो हम लोग क्या करते हैं, प्लस करते हैं, अगर इसके नज़दीक रहता तो, ठीक है। एक और सवाल में देख लेंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे, माइनस करेंगे, क्योंकि ये 49 से क्या है, 45 छोटा है। कितना छोटा आपका, तो चार का डिफरेंस है, चार का अंतर है ना, यस। अब क्या करेंगे, इसमें बटे में करेंगे भाग। भाग किससे करना है, इस सात को ही डबल करके भाग करते हैं। सात दूनी कितना होता है आपका, चौदह। लीजिए हमारा आंसर हो गया यहीं पे। अब इसको करेंगे सॉल्व, ठीक है। सॉल्व करने का सिंपल ट्रिक है क्या, चौदह गुने करेंगे सात, चौदह कितना होता है अंठानवे, अंठानवे में से अगर चार को माइनस करेंगे तो कितना होगा आपका, चौरानवे, चौरानवे बट्टे में चौदह आंसर हो जाएगा। यही क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है, वर्गमूल निकल जाएगा। एक और प्रश्न देखते हैं। मान लीजिए मैंने लिया क्या, थर्टी टू, थर्टी टू का वर्गमूल निकालना है, ठीक है। इसके ठीक पहले और बाद देखने हैं पूर्ण रूप से वर्गमूल। एक होता है कितना आपका थर्टी सिक्स, जिसका हमको पता है कितना होता है सिक्स। एक होता है कितना आपका ट्वेंटी फाइव, ठीक है, किसका होता है इसका, फाइव का होता है, ठीक है। तो देखना है कि जो थर्टी टू है किसके सबसे नज़दीक है, तो थर्टी सिक्स का नज़दीक है। थर्टी सिक्स का वर्गमूल कितना होता है छः, तो आप सिंपली छः लिख देंगे यहाँ पे, ठीक है। अब थर्टी टू जो है थर्टी सिक्स से बड़ा है कि छोटा, तो बोलेंगे छोटा। छोटा होगा तो करेंगे माइनस, कितना छोटा है तो दोनों का बीच का अंतर कितने का है, फोर का, तो फोर करेंगे, ठीक है। और बटे में क्या करना है आपको, सिंपली इस छः का डबल से करना है भाग। छः का डबल कितना होता है आपका बारह, बस भाग करके सॉल्व कर देने हैं। यानी कि बारह गुने में छः करेंगे, बारह छक्के होता है बहत्तर, बहत्तर में से अगर चार माइनस करेंगे तो कितना हुआ सिक्सटी एट, ठीक है, बटे में हो जाएगा कितना आपका बारह। इसका अगर आंसर की बात करेंगे तो बारह पंचे होता है कितना साठ, दशमलव बैठाएंगे, एक एट, एट पे जीरो उठाएंगे, बारह छक्के हो जाएगा बहत्तर, ठीक है, फिर बारह छक्के बहत्तर, फाइव पॉइंट सिक्स सिक्स के आसपास ये आंसर इसका आएगा वर्गमूल, ठीक है, ये था। चलिए एक दो प्रश्न और देख लेते हैं हम लोग। मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैंने लिया रूट अंडर, ठीक है, रूट अंडर मैंने लिया कितना आपका फिफ्टी टू, फिफ्टी टू, इसका वर्गमूल क्या होगा? तो ठीक पहले और ठीक बाद देखने होंगे, जो कि परफेक्ट यानी पूरा पूरा वर्गमूल आपको पता होना चाहिए। तो ठीक पहले आपका होता है कितना आपका उनचास, जिसका वर्गमूल होता है कितना आपका सेवन, ठीक है। और इसके आगे चलेंगे तो क्या होता है आपका सिक्सटी फोर, यानी क्या होता है आपका आठ होता है, ठीक है। बावन के आगे क्या होता है आपका चौंसठ, चौंसठ का वर्गमूल आठ, फिर उनचास का वर्गमूल सात, इन दोनों के बीच में ही तो है बावन आपका, या फिफ्टी थ्री है ना। तो करना कुछ नहीं है। फिफ्टी टू जो है किसके नज़दीक में है और कितना नज़दीक में, ये देखना होता आपका। तो फिफ्टी टू जो है फोर्टी नाइन का सबसे नज़दीक में, यानी कि थ्री का गैप है यहाँ पे। अगर यहाँ बात करेंगे तो बारह गैप हो जाएगा, ठीक है। तो जो नज़दीक में होगा जिसका उसी का लेंगे। तो फोर्टी नाइन का नज़दीक है तो फोर्टी नाइन का वर्गमूल कितना होता है आपका सेवन, तो सिंपली आप सेवन को लिख देंगे, ठीक है। प्लस माइनस पे ध्यान देना है बस केवल। अब देखिए फिफ्टी टू जो है फोर्टी नाइन से बड़ा है कि छोटा, तो बड़ा है, तो बड़ा है तो करेंगे प्लस, बड़ा है तो करेंगे प्लस, और छोटा रहेगा तो करेंगे माइनस, ठीक है। कितना बड़ा है तो थ्री का गैप है यहाँ पे, कितने गैप है थ्री का, तो थ्री लिख देंगे। और कुछ नहीं करना है, बटे में सात का डबल से यानी कि चौदह से करना है आपको भाग, बस इसको सॉल्व कर दीजिए। चौदह गुने में सात की जगह चौदह होता है अंठानवे, अंठानवे में तीन को जोड़ेंगे निन्यानवे, अंठानवे निन्यानवे सौ और एक सौ एक, एक सौ एक बटे में हो जाएगा कितना आपका चौदह। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है, तो लगभग सेवन पॉइंट, ठीक है, टू, सेवन पॉइंट टू थ्री के आसपास आएगा, ठीक है। तो फिफ्टी टू का जो वर्गमूल हुआ कितना आपका सेवन पॉइंट थर्टी टू होगा, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से आप लोग वर्गमूल निकाल सकते हैं किसी भी संख्या का, ठीक है। तो इसका वर्गमूल रूट अंडर ट्वेंटी एट का वर्गमूल क्या होगा आप लोग कमेंट करके बताएं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।